Welcome all of you on Quality and Fact. दोस्तों, आज मैं आपके सामने पॉलिटिकल कल्चर को डिस्कस करने वाला हूं, जो कि Comparative Politics का एक बहुत ही महत्वपूर्ण कॉन्सेप्ट है, जिसको समझना एक Political Science के स्टूडेंट के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। पॉलिटिकल कल्चर NTA NET के लिए तो ज़रूरी है, ये यूपीएससी में भी पूछा जाता है, आपके बीए या फिर एमए के जो आप एग्ज़ाम देते हैं, हर यूनिवर्सिटी में पॉलिटिकल कल्चर कंपलसरी लगा है, क्योंकि ये कंपैरेटिव स्टडी करने के लिए, ह्यूमन बिहेवियर और सोसाइटी की स्टडी करने के लिए पॉलिटिकल कल्चर अप्रोच बहुत ही इम्पोर्टेंट है। तो पॉलिटिकल कल्चर को इस वीडियो में डिटेल में समझेंगे। तो सबसे पहले देख लेते हैं कि कल्चर क्या होता है। पॉलिटिकल कल्चर तो उसके बाद की बात है, सबसे पहले हमें कल्चर का पता होना चाहिए कि कल्चर क्या होता है। तो सिंपल शब्दों में अगर बोला जाए, the belief, customs, arts etcetera of a particular society, groups, place और time. It is a way of thinking, behaving और working that exist in a place और ऑर्गेनाइजेशन। कहने का क्या मतलब है? कल्चर का मतलब है जो हमारे विश्वास है, हमारे परंपराएं हैं और जो किसी एक स्पेसिफिक सोसाइटी के अंदर पाई जाती है। तो कल्चर के ऊपर प्लेस का भी प्रभाव पड़ता है, किस प्रकार का वो समुदाय है उसका भी प्रभाव पड़ता है, और उनके बिहेवियर, कौन सी सोसाइटी कैसा बिहेव करती है, ये उनके कल्चर से पता चलता है। जैसे ट्राइबल का कल्चर कैसा होता है, उनका बिहेवियर कैसा होता है, उनका खान पान कैसा होता है, आप समझ सकते हैं। ठीक है, आप ब्रिटिश कल्चर की बात करो तो ब्रिटिश कल्चर कैसा होता है आप समझ सकते हैं। अगर मैं डेमोक्रेटिक कल्चर की बात करूं, डेमोक्रेटिक पॉलिटिकल कल्चर की बात करूं, तो उसमें कैसा कल्चर होता है, सबको बोलने की उसमें आज़ादी दी जाती है, सबके व्यूज सुने जाते हैं। तो कल्चर आप समझ गए होंगे कि कल्चर क्या होते हैं, जो सदियों से चली आ रही परंपराएं हैं जिसमें हमारे बिलीफ है, हमारे विश्वास है, वो सारा कुछ आ जाता है। ठीक है, अब देखते हैं what is political culture. Political culture, राजनीतिक संस्कृति क्या है? It is a set of values, belief, emotion and view point of the people about their political system of a state. तो पॉलिटिकल कल्चर क्या हुआ? ये लोगों की विश्वास है, लोगों की मान्यताएं हैं, उनके इमोशंस हैं और उनका पॉइंट ऑफ व्यू है किसी स्टेट की राजनीतिक व्यवस्था को देखने के लिए। फॉर एग्जाम्पल, इंडिया के अंदर कैसे पॉलिटिकल कल्चर है? इंडिया के अंदर मिक्स पॉलिटिकल कल्चर है, मिक्स्ड पॉलिटिकल कल्चर इंडिया के अंदर है। तो हम अपने स्टेट को कैसे देखते हैं, हम राजनीतिक व्यवस्था को कैसे देखते हैं। मिक्स का मतलब यहाँ पे एलीट पॉलिटिकल कल्चर भी है और यहाँ पे मास पॉलिटिकल कल्चर भी है। तो एलीट हमारे राजनीतिक सिस्टम को कैसे देखते हैं, वो देखते हैं कि सत्ता क्या है, सिस्टम क्या है, हमारे लिए ज़्यादा से ज़्यादा प्रॉफिट देगी, हमारे लिए क्या है, सुख का काम करेगी। मास क्या समझता है, मास मतलब जनता क्या समझती है कि पॉलिटिकल कल्चर हमारे लिए कुछ ना कुछ सुविधाएं प्रदान करेगा, या फिर उ-, उनको ऐसा भी लगता है कि जो हमारी पॉलिटिक्स है वो विशिष्ट जनों, जो आपके एलीट क्लास है उन्हीं को ध्यान में रखकर काम करती है। तो दो प्रकार के मिश्रित है। तो ये क्या है, पॉइंट ऑफ व्यू बताती है। It was in 1956 that in the American political system Gabriel Almond used this concept of uh, for the first time in his essay entitled Comparative Political System. तो comparative politics, political system के अंदर आमंड ने सबसे पहले इस कॉन्सेप्ट को लाया था, इसलिए आमंड को फादर ऑफ पॉलिटिकल कल्चर के नाम से भी जाना जाता है। तो इसको आगे मैं आपके सामने डिस्कस करूंगा। Relevance of political culture in politics. Politics के अंदर पॉलिटिकल कल्चर का क्या महत्व है वो समझना आपके लिए जरूरी है। It has made political science as a real social science. तो पॉलिटिकल कल्चर क्या है? पॉलिटिकल कल्चर से पहले क्या है, स्टडी की जाती थी इंस्टीट्यूशन की और डीप में जाकर स्टडी नहीं की जाती थी। जब तक आप किसी स्टेट के कल्चर को नहीं समझोगे तब तक आप रियल स्टडी उस स्टेट की नहीं कर सकते हैं, ये बात आप जान लो। फॉर एग्जाम्पल, आपने किसी ट्राइब की स्टडी करनी है, किसी कबीले की स्टडी करनी है, जब तक आपके उन, आपको उनके कल्चर का पता नहीं होगा तब तक आप उनके साथ घुल मिल ही नहीं सकते, आप उनके साथ बातचीत भी नहीं कर सकते हैं। तो आप समझ सकते हैं कि पॉलिटिकल कल्चर रियल साइंस बनाने में कितना इंपॉर्टेंट है। The study of political science has become practical. जब से हमने पॉलिटिकल कल्चर की स्टडी करना शुरू किया है किसी देश की, तो ये प्रैक्टिकल बन गई है पूरी की पूरी, ठीक है, जो हमारी स्टडी है, क्योंकि इसमें हम लोगों के विश्वास को, लोगों के बिहेव को अच्छे से समझ पाते हैं। जब हमें उनके बिहेव का पता लगेगा तभी हम बोल सकते हैं कि ये किसे वोट देगा, किसे वोट नहीं देगा, मतदान व्यवहार पर क्या प्रभाव पड़ने वाला है, यही तो हम स्टडी करते हैं, ठीक है। Measuring rod to जज the success and failure of political system मैं आपको बता चुका हूं। उसके बाद political science has become a dynamic subject. इसके कारण क्या हुआ है, Political Science क्या है, डायनामिक सब्जेक्ट बन गया है, यानी गतिशील बन गया है।
आज पॉलिटिकल कल्चर कुछ है, कल पॉलिटिकल कल्चर वो चेंज हो सकता है, होता रहता है चेंज, एक जैसा नहीं रहता है। तो डायनामिक बन गया है कि गतिशील नहीं है। हो सकता है आज पॉलिटिकल कल्चर स्थिर है, कल को स्थिर मतलब आज कुछ है कल को कुछ है, तो उसकी स्टडी निरंतर लगी रहेगी। ये नहीं है कि आज हमने कोई कॉन्सेप्ट दे दिया तो बस वो लाइफ टाइम है, लाइफ टाइम नहीं है, वो चलता रहेगा। Helpful in knowing the diversities in human nature, जो मानव व्यवहार है उसकी डाइवर्सिटी का भी इससे पता चल रहा है। अगर आप अमेरिका के पॉलिटिकल कल्चर का कंपैरिजन इंडिया के साथ करोगे तो आपको पता लगेगा कितनी डाइवर-, डाइवर्सिटी है ह्यूमन नेचर में, ठीक है। Helpful to know the reason of political decay, बिल्कुल कि राजनीतिक क्षरण कैसे हो रहा है, राजनीति का ह्रास कैसे हो रहा है, उसको भी हम पॉलिटिकल कल्चर के द्वारा आसानी से समझ पाएंगे। तो कैसे समझ पाएंगे उसको मैं आगे की स्लाइड में आपके सामने डिस्कस करने वाला हूं। Helpful to know the reason of, sorry, helpful in bringing progressive political change, बिल्कुल सही। Basis of making distinction among political system, तो डिस्टिंक्शन अमेरिका और ब्रिटेन के बीच कैसा है तो हम इसी से पता लगा सकते हैं। Next, thinker associate with cultural approach, culture के साथ कौन कौन से थिंकर एसोसिएट है वो आपके लिए इंपॉर्टेंट है, सारे के सारे आपने नोट डाउन कर लेने हैं और इनकी बुक्स भी आपने नोट डाउन कर लेनी है। तो सबसे पहले टालकट पार्सन्स, ये सोशोलॉजी के थिंकर है। टालकट पार्सन्स पहले ऐसे व्यक्ति है जिन्होंने सोशोलॉजी के अंदर कल्चर को यूज किया, ठीक है, पॉलिटिक, आपका कल्चर को यूज किया, क्योंकि पॉलिटिकल कल्चर क्या है ये सोशोलॉजी से आया है। अब आपने शब्दों के ऊपर बिल्कुल ध्यान देना है। मैंने बोला टैलकट पार्सन्स ने कल्चर को यूज किया है as a approach, not political culture. Political culture को सबसे पहले यूज किया है आमंड एंड सिडनी वर्बा ने। तो ये बात आपके लिए इंपॉर्टेंट है कि सोशोलॉजी से हमने कल्चर को लिया है, लेकिन Political Science में सबसे पहले आमंड एवं सिडनी वर्बा ने किया है। लुशियन पाइस में इंपॉर्टेंट है, इन्होंने 1965 में एक बुक संपादित की थी कल्चर एंड डेवलपमेंट के ऊपर, जो आगे दी गई है। फाइनर, फाइनर इंपॉर्टेंट है, इन्होंने कल्चर का अध्ययन किया और कंपैरेटिव गवर्नमेंट का अध्ययन किया। ए आर बॉल, नेटल, नेटल की स्पेलिंग आपने देख लेना है। उसके बाद वाइसमैन, मायरन वीनर, ये मायरन वीनर ये इन्होंने इंडियन पॉलिटिक्स की स्टडी की, इंडियन कल्चर की स्टडी की। मॉरिस जॉन्स ने भी इंडियन कल्चर की स्टडी की। मायरन वीनर ने एक ऐसे लिखा था इंडियन पॉलिटिक्स के ऊपर, two political culture in India, ठीक है, टू पॉलिटिकल कल्चर, दो प्रकार के पॉलिटिकल कल्चर की बात इन्होंने की थी इंडिया में, एक विशिष्ट पॉलिटिकल कल्चर और एक जनरल या मास पॉलिटिकल कल्चर की इन्होंने बात की, और ये पीएचडी में अभी आया था एचपीयू के एंट्रेंस में, ठीक है। रजनी कोठारी से तो सभी परिचित है, इन्होंने कास्ट इन इंडियन पॉलिटिक्स लिखी है, और एंटोनियो ग्रामशी क्रिटिकल मार्क्सिस्ट के सबसे महत्वपूर्ण चिंतक है जिन्होंने कल्चरल स्टडी की और कल्चर को इन्होंने हेजेमनी के नाम से पुकारा कि कल्चरल हेजेमनी समाज में पाई जाती है जिसके द्वारा सिस्टम को कंट्रोल किया जाता है। तो रिलेटेड वर्क्स, इसको भी आपने नोट डाउन कर लेना है। कल्चर के ऊपर सबसे पहला वर्क हुआ है पॉलिटिक्स ऑफ डेवलपिंग एरियाज के अंदर, ये 1960 में आमंड ने लिखी है। उसके बाद प्रिजनर्स नोटबुक, ये एंटोनियो ग्रामशी की है, एंटोनियो ग्रामशी की ये बुक है और ये 1927-28 के अंदर एंटोनियो ग्रामशी ने इटली की जेल में लिखी है। Next, the civic culture of civic culture, the civic culture most important civic culture. तो civic culture, political attitude and democracy in five nation 1963, ठीक है। तो यहाँ पे पाँच नेशन कौन कौन से हैं जिनकी स्टडी की थी, पाँच नेशन कौन कौन से हैं जिनकी स्टडी की गई आमंड के द्वारा, ठीक है। आमंड और वर्बा इसके साथ जुड़े हैं, आमंड अकेले नहीं है, आमंड एंड वर्बा दोनों ने ये काम किया है। तो मेरा आपसे यही क्वेश्चन है कि ये पाँच देश कौन कौन से हैं, क्योंकि हमेशा ये पाँच देश पूछे जाते हैं कि इनमें से कौन सी देश की स्टडी आमंड और वर्बा ने नहीं की। तो मैं यहाँ पे आपको बता सकता हूँ, सिंपल सा जर्मनी फ्रांस में आपको यहाँ पे बता दूँगा, लेकिन आपको ये होमवर्क है, आपने क्या करना है, गूगल के ऊपर जाना है और वहाँ पे सर्च करना है पाँचों के पाँच देश। अगर मैं यहाँ से बताऊँगा तो आपको ज़्यादा याद नहीं होगा, अगर खुद आप सर्च करोगे तो आपको ये कभी नहीं भूलेगा। उसके बाद मैन ऑन हॉर्सबैक 1962, ठीक है, 1962 में लिखी है और ये एस ई फाइनर ने लिखी है और 1970 में ही एस ई फाइनर ने लिखी है कंपैरेटिव गवर्नमेंट, और इसके अंदर इन्होंने पॉलिटिकल कल्चर की बात की है। उसके बाद government and politics of India Morris Jones ने लिखी है 1964 में। Political culture and political development 1965 के अंदर लिखी गई है। ये किसने लिखी है? Political culture and political development, ये वही बुक है जो मैंने अभी आपको बताई थी। आ, ये लुशन पाई द्वारा संपादित बुक है, लुशन पाई ने इसको संपादित किया है, तो ये आपने बात याद रखनी है। Indian India political system Richard A Park ने 1979 में लिखी है। Caste in Indian politics Rajni Kothari की बुक है। तो आपने इनके डेट्स भी लिख लेनी है, मैंने यहाँ पे नहीं लिखी है, आपने सर्च कर लेना है।
सोर्स ऑफ पॉलिटिकल कल्चर, वो कौन-कौन से सोर्स है जहां से पॉलिटिकल कल्चर डेवलप होता है या फिर जहां से पॉलिटिकल कल्चर को दिशा मिलती है, ठीक है। फैमिली, फैमिली पॉलिटिकल कल्चर को आगे बढ़ाने का प्राइमरी सोर्स है, ठीक है। पहला सोर्स है जो बच्चों को पॉलिटिकल कल्चर की शिक्षा देते हैं, ठीक है। उसके बाद फ्रेंड्स, फ्रेंड सर्कल में आके भी लोग पॉलिटिकल कल्चर की ओर अग्रसर होते हैं। तो जैसे आपने देखा होगा, आप कॉलेज के अंदर जाते हैं, आपके फ्रेंड्स अगर एबीवीपी में है तो आप उनके साथ ज्वाइन हो जाते हैं और वहां से उनका कल्चर अडॉप्ट कर लेते हैं। आपका एनएसयूआई में है तो आप वहां पे जाते हैं। उसके बाद आपके स्कूल्स, स्कूल्स से भी आपको पॉलिटिकल कल्चर के बारे में नॉलेज मिलती है। जो आपको संविधान पढ़ाया जाता है तो वो क्या है, पॉलिटी कल्चर, मतलब आपको संविधानवाद के प्रति जागरूक कराया जाता है। उसके बाद आइडियोलॉजी, आइडियोलॉजी भी एक साधन है पॉलिटिकल कल्चर को आगे बढ़ाने का। फॉर एग्जाम्पल, आप मार्क्सिस्ट पॉलिटिकल कल्चर को अपनाना चाहते हैं तो आपको क्या है, मार्क्सिज्म पूरा का पूरा पढ़ाया जाएगा और आपका जो कल्चर है वो कम्युनिस्ट की तरह मुड़ जाएगा। अगर गांधीवादी आप बनते हैं तो गांधीवादी पॉलिटिकल कल्चर आप अपनाओगे, तो पॉलिटिकल कल्चर में आइडियोलॉजी का भी बहुत ज़्यादा योगदान है। मेंबरशिप्स, आप बहुत सारे ग्रुप्स की मेंबरशिप्स लेते हैं। फॉर एग्जांपल, आपने किसान मुक्ति मोर्चा की मेंबरशिप ली, आपने कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया के द्वारा जो सी टू, ठीक है, सी टू की आपने सदस्यता ली, तो आपका पॉलिटिकल कल्चर कुछ उस टाइप का हो जाएगा। रिलीजन तो महत्वपूर्ण है ही, रिलीजन के द्वारा भी पॉलिटिकल कल्चर निर्धारित होता है और सबसे महत्वपूर्ण पॉइंट ये माना जाता है। इंडिया स्पेसिफिक कास्ट एक महत्वपूर्ण है पॉलिटिकल कल्चर के अंदर, हालांकि अदर सोसाइटी में नहीं है लेकिन इंडिया में प्रिवेलेंट है कास्ट। हिस्ट्री के द्वारा भी पॉलिटिकल कल्चर को हम डिटरमाइन कर सकते हैं, हिस्ट्री से ही हमारा पॉलिटिकल कल्चर आगे बढ़ता रहता है। जियोग्राफी का भी पॉलिटिकल कल्चर के ऊपर प्रभाव पड़ता है, इकोनॉमी का भी पॉलिटिकल कल्चर के ऊपर प्रभाव पड़ता है। फॉर एग्जाम्पल, एक विकसित देश है, विकसित देश है जहां पे उपभोग बहुत ज्यादा है। विकसित देश में क्या होता है ना, बहुत ज्यादा वेस्ट कर देते हैं खाना, ठीक है, बहुत ज्यादा वेस्ट कर देते हैं संसाधन, तो वहां का पॉलिटिकल कल्चर कैसा हो गया, वेस्ट पॉलिटिकल कल्चर, जो बहुत ज्यादा वेस्ट करता है, तो इकोनॉमी का भी बहुत ज्यादा प्रभाव पड़ता है। इंडिया जैसी कंट्री में जो कूड़ा भी होगा, कचरा भी होगा, उसको भी इकट्ठा कर करके लोग घर में रखते हैं, तो वो भी एक पॉलिटिकल कल्चर का हिस्सा है, ठीक है। पॉलिटी, पॉलिटी का मतलब है संविधान। संविधान, किसी देश का संविधान के प्रति कैसा नजरिया है, संविधान के द्वारा ही पूरा का पूरा देश चलाया जा रहा है, तो वो भी पॉलिटी के अंदर आ जाएगा। Culture, national symbol, national symbol के द्वारा पॉलिटिकल कल्चर को कंट्रोल किया जाता है कि जी हमें राष्ट्रगान का सम्मान करना चाहिए, हमें राष्ट्रगीत का सम्मान करना चाहिए, हमें राष्ट्र झंडे का सम्मान करना चाहिए। तो ये क्या है, पॉलिटिकल कल्चर को फॉर्म करने का एक तरीका है। उसके बाद ग्लोबल सोसाइटी, बोलते ना राष्ट्रवाद का कल्चर है जी हमारा, हम, हम तो विश्व बंधुत्व में विश्वास रखते हैं। तो इसमें क्या होता है कि पूरी दुनिया के कल्चर को अडॉप्ट करने की कोशिश की जाती है, पूरे दुनिया के कल्चर का सम्मान किया जाता है। मीडिया एक महत्वपूर्ण साधन है पॉलिटिकल कल्चर को आगे बढ़ाने का और उसे सोसाइटी के अंदर स्थापित करने का। लेकिन आज आप समझ सकते हैं कि आज इंडिया के अंदर किस तरीके का पॉलिटिकल कल्चर मीडिया के द्वारा फैलाया जा रहा है। सत्तावादी पॉलिटिकल कल्चर फैलाया जा रहा है, जो सत्ता में है उसी को पूरी तरीके से आपके बीच रखा जा रहा है, आपके दिमाग में बिठाया जा रहा है। तो आप समझ सकते हैं political party and groups definitely political culture का एक महत्वपूर्ण अंग है। अब करेक्टरिस्टिक ऑफ पॉलिटिकल कल्चर की इसकी विशेषताएं क्या है, तो विशेषताएं आप समझ सकते हैं, बेसिक सी है, नॉर्मल सी है कि political culture is a universal concept. Political culture ऐसा नहीं है कि ये इंडिया में ही हम इसकी स्टडी करेंगे या फिर हिमाचल में या गुजरात में या फिर यूपी में ही स्टडी करेंगे। ये यूनिवर्सल कॉन्सेप्ट है, जैसी स्टडी इंडिया में की जा रही है वैसी स्टडी दुनिया के हर भाग में की जाती है। Every political system has distinctive political culture. जितने भी पॉलिटिकल सिस्टम है उनके अप अपने पॉलिटिकल कल्चर होते हैं हर सिस्टम के। फॉर एग्जांपल हम चाइना का एग्जांपल लेते हैं तो चाइना, चाइना का अपना पॉलिटिकल कल्चर है, वहां पे क्या है, साम्यवादी कल्चर है, वहां पे लोग शासन के खिलाफ आवाज नहीं उठा सकते डायरेक्टली। इंडिया का अपना यहाँ डेमोक्रेटिक पॉलिटिकल कल्चर है, अमेरिका का क्या है, कैपिटलिस्टिक पॉलिटिकल कल्चर है। तो सबके अप अपने कल्चर होते हैं, ठीक है। उसके बाद political culture is a part of general culture. Political culture क्या है, जनरल कल्चर का पार्ट होता है। अब जनरल कल्चर क्या होता है, जनरल कल्चर जो मैंने आपको पहले बताया, कल्चर जो कि हमें इतिहास से मिला है सारा का सारा, तो कल्चर एक बड़ा पार्ट है, उसमें से पॉलिटिकल कल्चर एक भाग है। कल्चर जो जनरल कल्चर है उसमें इकोनॉमिक कल्चर भी आ जाता है, पॉलिटिकल कल्चर भी आ जाता है, सोशियो इकोनॉमिक सारा कुछ आ जाता है। तो ये जनरल सिस्टम का एक पार्ट है। The concept of political culture is a subjective in nature. जो पॉलिटिकल कल्चर है ये सब्जेक्टिव है। आपकी नज़र में पॉलिटिकल कल्चर कुछ हो, हो सकता है, मेरी नज़र में कुछ हो सकता है, इंडिया के नज़र में कुछ हो सकता है, अमेरिका के नज़र में कुछ हो सकता है। तो ये सब्जेक्टिव है, इसकी कोई भी एक डेफिने-, डे-, डेफिनेशन दे पाना कठिन है। Political culture is larger than constitutional structure. ठीक है, पॉलिटिकल कल्चर कॉन्स्टिट्यूशनल स्ट्रक्चर से बड़ा हो सकता है, क्योंकि कॉन्स्टिट्यूशनल स्ट्रक्चर क्या है, ये एक देश तक सीमित हो सकता है, लेकिन कल्चर क्या हो सकता है, दो देशों में भी फैला हो सकता है। ठीक है, उसके बाद political culture is a dynamic concept. पहले ही बता चुका हूं, ये बदलता रहता है और ये गतिशील है। Political culture has its own sub culture. जो पॉलिटिकल कल्चर होता है उसके भी सब कल्चर आगे होते हैं, उप कल्चर उसके होते हैं। जैसे हमारा क्या है, डेमोक्रेटिक पॉलिटिकल कल्चर है, लेकिन डेमोक्रेटिक पॉलिटिकल कल्चर के अंदर कास्ट बेस भी है, रिलीजन बेस्ड भी है। तो कल्चर क्या है? रिलीजन एक अलग बनता है ना। अब हिंदुओं का कल्चर अलग है, हालाँकि हमारा क्या है, हमारा है डेमोक्रेटिक पॉलिटिकल कल्चर, लेकिन हिंदुओं का अपना कल्चर है इसी कल्चर के अंदर, तभी तो सब सिस्टम बनाइए, ठीक है, सब कल्चर। मुस्लिमों का कुछ और है, सिखों का कुछ और है। उसके बाद सब कल्चर को आप समझ लीजिए। Within national political culture there are sub cultures characterizing political attitude of different groups within society. In conflictual cultures, there are deep rifts between subcultures. The rifts are caused by such factor. जो रिफ्ट्स है, खाइयां जो बनी है, वो किसकी वजह से बनी है? क्लास की वजह से बन सकती है, कास्ट की वजह से बन सकती है। क्लास की वजह से, क्लास की वजह से इंडिया में तीन प्रकार के कल्चर पाए जाते हैं। सबसे पहले उच्च कल्चर, जिनको बोलते हैं ना higher class culture, higher class के लोग हैं। फिर मिडिल क्लास कल्चर कुछ और है, फिर लोअर क्लास कल्चर कुछ और है। तो क्ला-, क्लास के बेस पे भी है, कास्ट के बेस पे तो आप पूछो ही मत, यहाँ पे हजारों तो कास्ट है, तो अलग-अलग उनके रिचुअल है, अलग-अलग कस्टम्स है, अलग-अलग उनका कल्चर है। एथनिसिटी और रेस के बेस पे भी, एथनिसिटी आप समझते होगे, एथनिसिटी क्या है? आपका सजातीय ग्रुप जो होते हैं, जिनके एक तरीके के फंक्शन होते हैं, एक तरीके का जो काम करते हैं और एक तरीके के जो वंश से आते हैं, उसे बोलते हैं एथनिसिटी। रेस, रेस क्या होता है? रेस होता है बायोलॉजिकल कॉन्सेप्ट। फॉर एग्जाम्पल, मेरे दादा के जीन्स मेरे पापा में, मेरे पापा के जीन्स मुझमें ट्रांसफर होते रहे, तो ये बायोलॉजिकल कॉन्सेप्ट है रेस, ठीक है। तो ये भी क्या है, सब कल्चर का एक पार्ट है। रिलीजन डेफिनेटली और रीजनल डिफरेंसेस भी सब कल्चर को बढ़ावा देते हैं। ओरिएंटेशन ऑफ सिटीजनशिप, इस कॉन्सेप्ट को आप बहुत ही अच्छे तरीके से समझ लो। ओरिएंटेशन मतलब लोगों का झुकाव किस तरफ होता है। अगर आपको ये कॉन्सेप्ट समझ आ गया तो आप, आपको आमेंट और वर्बा का कॉन्सेप्ट भी समझ आ जाएगा। तो ओरिएंटेशन मेनली तीन प्रकार की होती है किसी भी सोसाइटी के अंदर, व्यक्तियों के अंदर। ओरिएंटेशन, झुकाव। सबसे पहले कॉग्निटिव ओरिएंटेशन। तो कॉग्निटिव ओरिएंटेशन क्या होता है? It is multiply by the amount and the type of the knowledge which the people possesses about political problem and event. Cognitive को संज्ञानात्मक ओरिएंटेशन बोला जाता है कि लोगों को ज्ञान कितना है। आप सिंपली समझो कॉग्निटिव का मतलब क्या है कि लोगों को अपने पॉलिटिकल सिस्टम के बारे में ज्ञान कितना है, ठीक है। Second, effective orientation. It implies Ah, yes, it implies the amount of devotion and interest of the people toward their political system. पहले में क्या है, पहले में ज्ञान कितना है, ज्ञान है या नहीं, लेकिन इफेक्टिव ओरिएंटेशन में क्या होता है कि लोगों का डिवोशन भी होता है अपने सिस्टम के प्रति, ठीक है, लोगों की भावनाएं भी होती है, लोगों का, अ, वफादारी भी हो सकती है, तो ये इफेक्टिव ओरिएंटेशन के अंदर आता है। तीसरा है evaluative orientation. While evaluating their political system, people try to know if the political system has achieved the objective which it had sought to achieve. Evaluative में क्या होता है, इवैल्यूएटिव में लोगों, लोग क्या करते हैं, इवैल्यूएशन भी करते हैं पॉलिटिकल सिस्टम का कि ये जो हमारी सरकार है क्या ये अच्छे काम कर रही है, क्या हम इसको आंख बंद करके तो नहीं फॉलो कर रहे हैं, जो ये बोल रही है वही हम फॉलो कर रहे हैं। तो तीन प्रकार की ओरिएंटेशन होती है। कॉग्निटिव, कॉग्निटिव को आप बोल सकते हैं कि सबसे कम इसके अंदर नॉलेज होती है, बस इनको ये पता होता है कि हमारा क्या है, पार्लियामेंट्री सिस्टम है। आप ये मान के समझो चलो कि पार्लियामेंट्री सिस्टम है, अगर इनसे आप पूछोगे कि पार्लियामेंट्री सिस्टम क्यों है, क्या होता है उसमें, तो इनको पता नहीं होता है। अफेक्टिव में इनको पता होता है कि पार्लियामेंट्री सिस्टम है और पार्लियामेंट्री सिस्टम फंक्शन कैसे करता है, लेकिन इनको ये पता नहीं होता है कि उसमें सुधार कैसे होगा, वो उसका इवैल्यूएशन नहीं करते हैं। सेकंड वाले इवैल्यूएशन नहीं करते हैं, ये भावनात्मक रूप से उसके साथ जुड़े होते हैं। लेकिन जो इवैल्यूएटिव होता है, इनको ये भी पता होता है कि संसद क्या है, इनको ये भी पता है कि संसद के काम क्या है, और इनको ये भी पता है कि उसमें कमियां क्या है और उसका इवैल्यूएशन कैसे करना है। तो ये तीन प्रकार की ओरिएंटेशन होती है समाज के अंदर नागरिकों में। अब देख लीजिए, यहीं से ड्रिवन हुआ है आमंड और वर्बा का क्लासिफिकेशन ऑफ पॉलिटिकल कल्चर। तो सबसे पहले देखिए पॉलिटिकल जो ओरिएंटेशन है, यहाँ पे आप देख रहे हो पॉलिटिकल ओरिएंटेशन। अगर लोगों की पॉलिटिकल ओरिएंटेशन है कॉग्निटिव, कॉग्निटिव मतलब उन्हें पता है, सिर्फ पता है उन्हें कि पॉलिटिकल कल्चर हमारा कैसा है, पॉलिटिकल सिस्टम हमारा कैसा है, संसद है हमारे पास, बस इतना ही पता है इनको। तो वो क्या होगा, पेरोकियल कल्चर, उसे बोला जाएगा पेरोकियल कल्चर, संकुचित होगा वो। उन्हें क्या है, बस पता है यार हमारा संसदीय शासन प्रणाली है, लेकिन उन्हें वो रुचि नहीं लेते उसमें कि क्यों है क्या है, वो उनको कोई मतलब नहीं है, चलो वोट दे के आगे, बस इतना ही इनका काम है। वोट क्यों दिया उन्हें इस चीज का भी पता नहीं है, इसलिए इसे संकुचित कल्चर बोला जाता है। उसके बाद effective political culture. Effective political culture लोगों को पता है कि हमारा संसद है, संसद क्या काम करती है, लेकिन वो उसका इवेल्युएशन नहीं करते हैं, तो इससे ड्रिवन होता है सब्जेक्ट पॉलिटिकल कल्चर। अब सब्जेक्ट क्या होता है? सब्जेक्ट ये नहीं है कि पॉलिटिकल सब्जेक्ट है, आप PUBLIC ADMINISTRATION का सब्जेक्ट है। सब्जेक्ट का मतलब होता है प्रजा।
सब्जेक्ट का मतलब होता है प्रजाभावी कल्चर। फॉर एग्जाम्पल राजा है आपका, राजा के क्या होता है? सब्जेक्ट। प्रजा तो राजा की ही होगी ना, तो प्रजा है, प्रजा के अंडर, सॉरी राजा है, राजा के अंडर प्रजा है। तो प्रजा का कल्चर कैसा होता है? उनको पता तो होता है हमारा राजा है, ये हमारे मंत्री है, इनका ये काम है, वो काम है, लेकिन क्या वो राजा के खिलाफ कुछ बोलते हैं? क्या वो राजा को कुछ सजेशन देते हैं? बिल्कुल भी नहीं। उन्हें सब कुछ पता है लेकिन वो अपना मुंह नहीं खोलते हैं, ठीक है। तो ये हो गया आपका सब्जेक्ट पॉलिटिकल कल्चर। तीसरा है इवेल्युएटिव, जो इवेल्युएशन करते हैं, जिनको सब पता है, जिनको सही गलत का सब कुछ पता है, तो उसे बोला जाता है participatory political culture. Participatory political culture कहाँ पाया जाता है? ये डेमोक्रेसी के अंदर पाया जाता है। लोगों को पता होता है कि कैसे हमने शासन व्यवस्था को चलाना है, ठीक है। लोग यहाँ पे वोट भी देते हैं, लोग यहाँ पे प्रचार भी करते हैं, लोग यहाँ पे चुनाव में खड़े भी होते हैं पार्टिसिपेटरी पॉलिटिकल कल्चर में। तो ये आमंड और वर्बा में, वर्बा ने मेनली तीन प्रकार के पॉलिटिकल कल्चर यहाँ पे बताए थे ओरिएंटेशन के, ये जो पॉलिटिकल ओरिएंटेशन के आधार पर। इसके अलावा चौथा पॉलिटिकल कल्चर भी उन्होंने बताया है जो है सिविक पॉलिटिकल कल्चर। और सिविक पॉलिटिकल कल्चर को उन्होंने सबसे बेस्ट माना है और सिविक पॉलिटिकल कल्चर का सबसे बेस्ट उदाहरण इन्होंने ब्रिटेन यानी इंग्लैंड को माना है। अब सिविक पॉलिटिकल कल्चर क्या होता है, नागरिक सभ्यता क्या होती है, कल्चर क्या होता है, संस्कृति क्या होती है, नागरिक संस्कृति। नागरिक संस्कृति को इन्होंने बोला कि ये मिक्सचर होता है तीनों प्रकार के कल्चर का, एक, दो और तीन। इसमें पैरोकियल पॉलिटिकल कल्चर भी होता है, सब्जेक्ट पॉलिटिकल कल्चर भी होता है और पार्टिसिपेटरी पॉलिटिकल कल्चर होता है। इसमें एलिट पॉलिटिकल कल्चर भी होता है, इसमें मास पॉलिटिकल कल्चर भी होता है। अब समझो इन्होंने ब्रिटेन को क्यों माना है। देखिए इसमें पैरोकियल कल्चर है, कुछ लोग ऐसे हैं जिनको पता नहीं है सिस्टम के बारे में, कुछ लोग ऐसे भी हैं जो राजा के अंडर रहना चाहते हैं। आप देखो ना वहां पे क्या है, वहां पे राजतंत्र है, तो कुछ लोग ऐसे हैं जो राजा के अंडर रहना चाहते हैं, कुछ लोग ऐसे हैं जो पार्टिसिपेटरी में विश्वास करते हैं, जो बोलते हैं राजतंत्र खत्म होना चाहिए, जो संसदीय शासन प्रणाली में विश्वास रखते हैं। तो वहां पे क्या है, मिक्सचर है इन तीजों, इन तीनों चीजों का, इसलिए वहां पे क्या है, मिक्स पॉलिटिकल कल्चर है, जिसे सिविक कल्चर के नाम से बोला जाता है। वहां पे क्या है, वहां पे एलिट कल्चर है। एलिट कल्चर क्या है, वहां पे मोनार्क है, अभी तक राजा है, वहां पे मास पॉलिटिकल कल्चर भी है, वहां पे लोग चुनते हैं अपने प्रतिनिधि को, तो ये आपका सिविक कल्चर के अंदर आ गया है। उसके बाद आमंड क्लासिफिकेशन, आमंड ने किस प्रकार से क्लासिफिकेशन की, अब इसमें आपने कंफ्यूज नहीं हो जाना है, ये आमंड और वर्बा का दोनों का मिला के है काम, ठीक है। उसके बाद ये सिर्फ आमंड की क्लासिफिकेशन है। आमंड ने सोसाइटी को कितने भागों में बांटा कल्चर के हिसाब से, तो इन्होंने एंग्लो अमेरिकन पॉलिटिकल कल्चर को माना, अमेरिका और इंग्लैंड का जो पॉलिटिकल कल्चर है। उसके बाद कॉन्टिनेंटल यूरोपियन पॉलिटिकल कल्चर, जो आपका फ्रांस हो गया, जर्मनी हो गया, इटली हो गया, वहां के जो पॉलिटिकल कल्चर है उसको इन्होंने, स्पेन का पॉलिटिकल कल्चर इसके अंदर इन्होंने रखा है। नॉन वेस्टर्न और parliamentary political culture, non western जैसे चाइना का पॉलिटिकल कल्चर, इसमें इन्होंने मेनली चाइना के पॉलिटिकल कल्चर के ऊपर फोकस किया है। तो चाइना का पॉलिटिकल कल्चर क्या है, साम्यवादी political culture, communist political culture उन्होंने अपनाया है, जहां पे लोग ज्यादा भाग नहीं लेते शासन में। और लास्ट इन्होंने बोला है टोटलिटेरियन पॉलिटिकल कल्चर, इसका उदाहरण है जर्मनी और इटली, जहां पे नाजीवाद और फासीवाद की उत्पत्ति हुई थी। तो ये है आमंड का क्लासिफिकेशन। उसके बाद आगे चल के फॉर्म ऑफ पॉलिटिकल कल्चर, आगे इन्होंने और भी क्लासीफाई किया है पॉलिटिकल कल्चर को। तो इन्होंने दो मेनली टाइप में बांटा है, अनमिक्स्ड पॉलिटिकल कल्चर और मिक्स्ड पॉलिटिकल कल्चर। अनमिक्स्ड का मतलब, मतलब है कि स्पेसिफिक पॉलिटिकल कल्चर है, यहाँ पे दूसरा, दूसरे प्रकार का पॉलिटिकल कल्चर नहीं है, एक ही प्रकार का पॉलिटिकल कल्चर यहाँ पे आपको मिलेगा। तो एक प्रकार का पॉलिटिकल कल्चर का मतलब जैसे पैरोर्कियल पॉलिटिकल कल्चर है। पैरोर्कियल पॉलिटिकल कल्चर के अंदर क्या होगा, इसमें सिर्फ आपकी संकुचित सोच होगी लोगों की, संकुचित तरीके से लोग काम करते हैं। लेकिन जो सब्जेक्ट पॉलिटिकल कल्चर है वो भी अपने प्रकार का, विशिष्ट प्रकार का पॉलिटिकल कल्चर है। इसके अंदर क्या होता है, इसके अंदर लोग राजा के अंदर रहना पसंद करते हैं, वो दूसरे प्रकार का शासन नहीं चाहते हैं, सिर्फ राजतंत्र ही उनके लिए इंपॉर्टेंट है। तो ये सब्जेक्ट पॉलिटिकल कल्चर। उसके बाद पार्टिसिपेटरी पॉलिटिकल कल्चर कि वो सिर्फ किसको मानते हैं, वो डेमोक्रेसी को ही उपयुक्त मानते हैं, क्योंकि उन्होंने आ, उनको क्या है, आपका शासन प्रणाली में उन्होंने भाग लेना होता है। तो ये तीन प्रकार के हैं अनमिक्स्ड। अब इनके मैं उदाहरण आपको बता दूं कि ये कहां कहां पे पाए जाते हैं। तो जो पैरोर्कियल पॉलिटिकल कल्चर है ये युगांडा इसका महत्वपूर्ण आ, वो मान सकते हैं, भाग मान सकते हैं, ये युगांडा में पाया जाता है। सब्जेक्ट पॉलिटिकल कल्चर आपका आ, आ, एक मिनट, हाँ, सब्जेक्ट पॉलिटिकल कल्चर आपका ईरान के अंदर पाया आ, पाया जाता है। और आपका जो लास्ट का बचा पार्टिसिपेटरी, ये पार्टिसिपेटरी आपका यूरोपियन कंट्रीज और यूएसए के अंदर पाया जाता है। ठीक है, तो चलते हैं नेक्स्ट। ये है मिक्स्ड पॉलिटिकल कल्चर। तो दो प्रकार की बात की, अनमिक्स्ड और मिक्स्ड। मिक्स के अंदर पैरोकियल सब्जेक्ट, पैरोकियल भी है और सब्जेक्ट भी है। संकुचित वहां पे लोग, संकुचित कल्चर के लोग भी रहते हैं और सब्जेक्ट पॉलिटिकल कल्चर के लोग भी रहते हैं। दूसरा इन्होंने बोला सब्जेक्ट पार्टिसिपेंट, वहां पे सब्जेक्ट लोग भी रहते हैं लेकिन वो साथ-साथ वहां पे पार्टिसिपे-, पार्टिसिपेशन भी करते हैं। ठीक है, उसके बाद आपका पैरोकियल पार्टिसिपेंट के अंदर पैरोकियल भी रहेगा और पार्टिस-, पार्टिसिपेशन भी लोग करेंगे। तो ये आपने याद रखना है, ये क्रम में लगाने के लिए पूछ सकते हैं कि इसमें से कौन सा आमंड और आमंड ने नहीं दिया है। ठीक है, तो इनको याद कर लेना आपने अच्छे से। Types of political culture on the basis of number. अब जो ये टाइप्स ऑफ पॉलिटिकल कल्चर की मैं बात कर रहा हूं, ये कई आधारों पर इसको विभाजित किया गया है या क्लासिफाई किया गया है। तो सबसे पहले on the basis of number, संख्या के आधार पर। संख्या के आधार पर कल्चर दो प्रकार का होता है, elitist political culture. Elitist political culture के अंदर क्या होता है कि कुछ लोग शासन करते हैं और कुछ लोगों का ही उसमें भला देखा जाता है। तो ये एलिटिस्ट पॉलिटिकल कल्चर है जो कि आपका, आ, ब्रिटेन के अंदर देख सकते हैं आप राजतंत्र। ठीक है, हालांकि वहां पे मिक्स है लेकिन ऊपर वाला जो अपर हाउस है, अपर हाउस में क्या है, एलिटिस्ट पॉलिटिकल कल्चर को अपनाया जाता है लॉर्ड सदन के अंदर। ठीक है, मास कल्चर, मास कल्चर मतलब जहां पे आम लोगों को महत्व दिया जाता है। तो मास कल्चर आप कहां देख सकते हैं, भारत की लोकसभा में और इंग्लैंड की, अ, कॉमन सदन के अंदर आप मास कल्चर को देख सकते हैं। तो ये नंबर के बेसिस पे है। उसके बाद on the basis of continuity, निरंतरता, निरंतरता समाज में चलती रहती है, उसके आधार पे तीन प्रकार से ये डिवाइड किया गया है। ट्रेडिशनल कल्चर, ठीक है, जिसे मास कल्चर बोला जाता है। ट्रेडिशनल कल्चर के अंदर क्या होता था, ट्रेडिशनल कल्चर के अंदर हर व्यक्ति को क्या है, महत्व दिया जाता था। ठीक है, तो ट्रेडिशनल पॉलिटिकल कल्चर। उसके बाद मॉडर्न कल्चर, मॉडर्न कल्चर क्या होता है, मॉडर्न कल्चर में सिर्फ विशिष्ट वर्ग को ही ज्यादा महत्व दिया जाता है। ठीक है, मॉ-, मॉडर्न पॉलिटिकल कल्चर के अंदर क्या है, अंबानी को जितना महत्व दिया जाएगा उतना आम लोगों को नहीं दिया जाता है। मिक्स्ड पॉलिटिकल कल्चर का मतलब है मिक्स्ड पॉलिटिकल कल्चर जहां पे आपके मास पॉलिटिकल कल्चर भी होगा और एलिट पॉलिटिकल कल्चर भी होगा। नेक्स्ट है on the basis of participation. Participation के आधार पर आमंड ने ही इसको डिवाइड किया है कि कितने लोग शासन में भाग ले रहे हैं। पैरोकियल पॉलिटिकल कल्चर के अंदर बहुत कम लोग पॉलिटिकल एक्टिविटीज में भाग लेते हैं। सब्जेक्ट पॉलिटिकल कल्चर में लोग भाग लेते हैं।
ठीक है, लेकिन वहाँ पे वो इवेल्युएट, इवेल्युएट नहीं करते हैं, मतलब वोट देने तक ये सीमित होते हैं। पार्टिसिपेंट के अंदर, पार्टिसिपेंट पॉलिटिकल कल्चर के अंदर क्या होता है, ये लोग वोट भी देते हैं, लोगों का प्रचार भी करते हैं और खुद इलेक्शन में खड़े भी होते हैं। तो आमंड ने पार्टिसिपेशन के आधार पर तीन भागों में पॉलिटिकल कल्चर को डिवाइड किया है। उसके बाद on the basis of quality, quality के आधार पे, गुणवत्ता के आधार पर एस ई फाइनर ने पॉलिटिकल कल्चर को चार भागों में बांटा है और ये लास्ट ईयर NET के पेपर में भी आया था। तो इसको आप समझ लीजिए, एस ई फाइनर ने क्या है, चार भागों में बांटा है। मैच्योर पॉलिटिकल कल्चर, मैच्योर हो चुका है जो, मैच्योर का क्या मतलब है, जैसे, आ, हम प्रौढ़ हो जाते हैं ना, मैच्योर हो जाते हैं, सब कुछ हमें पता लग जाता है कि हमें क्या करना है क्या नहीं करना है। तो मैच्योर पॉलिटिकल कल्चर को इन्होंने बोला है ब्रिटेन, ऑस्ट्रेलिया और नीदरलैंड में ये पाया जाता है। मैच्योर के अंदर क्या होता है, यहाँ पे सेना की जरूरत ज्यादा नहीं पड़ती है, सैनिक, सैनिकों की जरूरत नहीं पड़ती है। जहाँ पे मैच्योर होता है ना, वहाँ पे आपके बल लगाने की जरूरत ही नहीं पड़ती है, ठीक है। तो वहाँ पे लोग खुद समझदार होते हैं। तो ये उसके बाद है डेवलप्ड पॉलिटिकल कल्चर। जो पॉलिटिकल कल्चर डेवलप हो चुका है ये इजिप्ट, अल्जीरिया और क्यूबा के अंदर इन्होंने बताया। उसके बाद low political culture. Low political culture का मतलब है कि पॉलिटिकल कल्चर इतना वीक है कि लोगों को सैनिकों के द्वारा नियंत्रण करना पड़ता है, कभी भी वहां पे युद्ध हो जाते हैं। हालांकि ये जो आपका डेवलप्ड पॉलिटिकल कल्चर है, डेवलप्ड पॉलिटिकल कल्चर के अंदर भी कभी भी तख्ता पलट हो सकता है, ये बात आपने याद रखना, कभी भी तख्ता पलट हो सकता है, लेकिन मैच्योर में ऐसा नहीं होता है, ठीक है। लो पॉलिटिकल कल्चर में तो हमेशा वहां पे अराजकता की, अराजकता की स्थिति बनी रहती है और लोगों के बिहेवियर को कंट्रोल करने के लिए सैनिकों का यहाँ पे उपयोग किया जाता है। तो वियतनाम, सीरिया, इंडोनेशिया इसके उदाहरण इन्होंने माने हैं। चौथा टाइप इन्होंने बोला लाइक प्री फ्रेंच रेवोल्यूशन, ठीक है, लाइक जो प्री फ्रेंच रेवोल्यूशन 1789 से पहले का जो कल्चर फ्रांस के अंदर पाया जाता था, उस क्या पाया जाता था कि सरकार मनमानी करती थी, कोई भी टैक्स लगा देती थी, किसी भी प्रकार का शोषण जनता का कर सकती थी। तो ये pre modern, pre, French revolution, इसमें मिनिमल पॉलिटिकल कल्चर भी इसको इन्होंने बोला है। अब criticism of the concept of political culture, कि किस प्रकार से क्रिटिसिज्म, क्रिटिसिज्म किया जाता है पॉलिटिकल कल्चर का। तो सबसे पहले not a correct barometer to know the behaviour of man. जैसा कि पॉलिटिकल साइंटिस्ट बोलते हैं कि पॉलिटिकल कल्चर के द्वारा हम सब कुछ पता कर सकते हैं कि क्या होना है क्या नहीं होना है, लेकिन ऐसा पॉसिबल नहीं है क्योंकि पॉलिटिकल कल्चर बदलता रहता है। और ये एम्बिग्यूशियस कॉन्सेप्ट है। एम्बिग्यूशियस का मतलब है इसमें, अ, स्पष्टता नहीं है, ये अस्पष्ट है। अब भारत के पॉलिटिकल कल्चर को समझने के लिए कई प्रकार के अप्रोचेज यूज की जाती है, इसलिए एम्बिग्यूशियस है। Difficult to draw a line between general culture and political culture. General culture और पॉलिटिकल कल्चर के बीच हम डायरेक्ट लाइन नहीं खींच सकते हैं, हाँ ये जनरल है और ये पॉलिटिकल। अब जनरल और पॉलिटिकल आई थिंक समझ गए होंगे। जनरल का मतलब है सामान्य में कल्चर क्या होता वो जनरल है। सामान्य में क्या है, हमारे नॉर्म है, हमारे बिलीफ है, हमारी परंपराएं हैं जिसके आधार पे, तो इसके अंदर बिल्कुल डायरेक्ट हम कोई भी ड्रॉ लाइन ड्रॉ नहीं कर सकते। It is not a new concept. जैसे पॉलिटिकल साइंटिस्ट बोलते हैं कि ये न्यू कॉन्सेप्ट है और ये आमंड के बाद ही 1960 के बाद शुरू हुआ, ऐसा नहीं है। पॉलिटिकल कल्चर एरिस्टोटल, प्लेटो, सिसरो या फिर आपके सुकरात से पहले भी चलता आ रहा है। अब एक चीज आपको यहाँ पे समझने की जरूरत है, सेकुलराइजेशन ऑफ पॉलिटिकल कल्चर, धर्मनिरपेक्षीकरण करना कल्चर का, ठीक है। With the passage of time, the political culture also changes, and if as a result of this change, people become more rational, logical, wiser, analytical and empirical in their political attitude. To this we can call the secularization of political culture. Secularization of political culture का एक मतलब ये भी है कि हम धर्म की राजनीति ना करें, हम जाति की राजनीति ना करें, हम धर्म की राजनीति ना करें और सभी लोगों को इक्वल मानकर चले, तो वो है secularisation of political culture. Factor helpful in growth of secular political culture, कि हम सेक्युलर पॉलिटिकल कल्चर को कैसे इस्टेब्लिश कर सकते हैं, तो सबसे पहले एजुकेशन के द्वारा। जब हम एजुकेटेड हो गए तभी हम सेक्युलर पॉलिटिकल कल्चर को गेन प्राप्त कर सकते हैं। ऐसे नहीं है कि आप समझ रहे हो कि एजुकेशन, एजुकेशन भी अपने आप में एक बड़ी चीज है। कुछ लोग इतने एजुकेटेड हो गए हैं कि बोल रहे हैं कि हिंदुओं को मुसलमान से खतरा है, हैं? यहाँ पे शेड्यूल कास्ट को हिंदुओं से खतरा है, या फिर आप देख रहे हो किस टाइप का कल्चर इंडिया के अंदर है। इंडिया और ब्रिटेन के अंदर मिश्रित पॉलिटिकल कल्चर पाया जाता है। आपने ये बात लिख लेनी है, इंडिया और ब्रिटेन के अंदर मिश्रित पॉलिटिकल कल्चर पाया जाता है। तो हमें किस प्रकार के एजुकेशन की जरूरत है? हमें सेक्युलर एजुकेशन की जरूरत है जिसमें सभी धर्मों, सभी जातियों और पूरे समाज को बराबर माना जाए। ये नहीं है कि आप पंडितों को बड़ा ऊंचा मान लो और शेड्यूल कास्ट को नीच मान लो। इस प्रकार के पॉलिटिकल कल्चर से कभी भी किसी का भला नहीं होने वाला है। रेडियो और टेलीविजन, ठीक है, रेडियो और टेलीविजन में अगर हम पॉजिटिव, नेगेटिव जैसा चल रहा है ना कि हम युद्ध हो रहा है, वो हो रहा है, नेगेटिविटी फैलाई जा रही है, वहां पे पॉजिटिव होना चाहिए, तब भी वहां पे हो सकता है। सेक्युलर प्रेस के द्वारा भी आप सेक्युलर पॉलिटिकल कल्चर को बढ़ा सकते हैं। Type of political system, India के अंदर कैसा पॉलिटिकल सिस्टम है इस पे भी डिपेंड करता है कि सेक्युलर कैसे बनाया जाए। फॉर एग्जांपल आप बोलो कि हमने जी पाकिस्तान के अंदर सेक्युलर पॉलिटिकल सिस्टम बनाना है, ये पॉसिबल ही नहीं है। वो थियोसोफिकल, वो थियो, थी, आ, क्या बोलते हैं, वो एक धार्मिक कंट्री है, ठीक है, थियोलॉजिकल वो कंट्री है, वो एक धार्मिक कंट्री है, वहाँ पे सेक्युलर कभी बन ही नहीं सकता। तो ये सिस्टम के ऊपर भी डिपेंड करता है। सेक्युलर स्टेट डेफिनेटली, अगर स्टेट सेक्युलर है तो वहाँ का कल्चर भी सेक्युलर ज़्यादातर पाया जाएगा। सोशल एंड इकोनॉमिकल इक्वलिटी से भी हम सेक्युलर कल्चर को ला सकते हैं। जब सोशल और इकोनॉमिक इक्वलिटी होगी समाज में, तब लोग एक जनरल अपने आप को मानेंगे, विशिष्ट या मास कल्चर वहाँ पे नहीं होगा। साइंटिफिक एंड टेक्निकल प्रोग्रेस के द्वारा भी आ सकता है, पॉलिटिकल पार्टीज भी इसको ला सकती है, लेकिन वो पार्टीज कभी भी सेक्युलर पॉलिटिकल कल्चर नहीं लाना चाहेगी जिनका आधार धर्म के आधार पे हो, जो धर्म जाति के आधार पर वोट मांगते हो, राम के नाम पे वोट मांगते हो या फिर आपके अल्लाह के नाम पे वोट मांगते हो, वो कभी भी सेक्युलर पॉलिटिकल कल्चर देश के अंदर नहीं ला सकते। इस बात को आपको समझना पड़ेगा। प्रेशर ग्रुप्स, प्रेशर ग्रुप कौन से? प्रेशर ग्रुप वो नहीं कि जो आपके आरएसएस हो गया, प्रेशर ग्रुप्स जो समाज की भलाई के लिए काम करते हैं, समाज की इक्वालिटी के लिए काम करते हैं, ठीक है। उसके बाद इंडस्ट्रियलाइजेशन एंड अर्बनाइजेशन के कारण भी सेकुलराइजेशन को लाया जा सकता है। तो कंक्लूजन के तौर पे हम बोल सकते हैं कल्चर क्या होता है। Culture, the study of this concept help us to understand the political belief and attitude of people living under various political system. The concept of political system is an attempt to gain the rigour and comprehensive which these other concept lack. ठीक है, तो मेनली आप समझ चुके हैं पॉलिटिकल कल्चर क्या है और इसकी ज़रूरत क्या है। तो रेफरेंसेस आप देख सकते हैं, ये, ये रेफरेंसेस मैंने इसके लिए यूज की है। तो आई होप आपको आज का ये लेक्चर अच्छा लगा होगा और मुझे नहीं लगता है कि आपको इसके अलावा दूसरी बुक पढ़ने की ज़रूरत है। आप इनके नोट्स बना सकते हैं और अच्छे से आप कोई भी एग्जाम दे रहे हो, आप डिस्क्रिप्टिव एग्जाम दे रहे हो, आप NET के जैसा ऑब्जेक्टिव एग्जाम दे रहे हो, सभी में आपके लिए ये हेल्पफुल रहेगा। So thank you friends, thanks for watching.